Friends, welcome back to our YouTube channel N B creator. तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में आज हम बताएंगे आप लोगों को जो कि आपकी B.Ed 3rd semester, इसमें क्या है कि एक पेपर होता है लेसन प्लान का, जिसमें आपको ये लेसन प्लान क्रिएट करने होते हैं। तो इस वीडियो में हम Mathematics के कुछ लेसन प्लान लेकर आए हैं जो आपके साथ हम साझा कर रहे हैं। ठीक है, तो वीडियो को शुरुआत करने से पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। ये हमारे फ्रंट पेज का पोस्टर है जो कि क्रिएट किया गया है। इस तरीके से अगर आप भी करना चाहते हो तो क्रिएट कर सकते हो। ठीक है, तो जो कि मैंने किया था। इसके बाद अब फिर ये हमने लिखे थे कुछ लेसन प्लान। तो देखिए आप लोग लेसन प्लान इस तरीके से हैं। तो जैसे कि लेसन प्लान क्या होता है, हमने इसके पहले भी एक वीडियो आपको लाई थी विस्तार पूर्वक, जिन्होंने नहीं देखी हो आप यूट्यूब पर जाकर देख सकते हो। ठीक है, तो सबसे पहले लेसन प्लान क्या होता है, लेसन प्लान हम आपको यहाँ पर बता देते हैं, पाठ योजना जिसको बोलते हैं। इसमें क्या है कि आपको टीचिंग, जैसे कि आप किसी विद्यालय में पढ़ाने जाते हो तो वहाँ पर आपको क्या है, एक टीचिंग, ये जब किसी क्लास में टीचिंग करते हो तो उसको टीचिंग करने के बाद आपको एक पेज या कॉपी पर आपको पूरा लिखना पड़ता है डिटेल में कि आपने बच्चों को क्या पढ़ाया है। ठीक है ना, किस तरीके से पढ़ाया है और कैसे समझाते हैं और बच्चे उसमें क्या क्रिया करते हैं। तो पूरा एक प्रारूप तैयार करना होता है जिसे पाठ योजना कहते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको लिखना होता है विद्यालय का नाम, जिसमें आप पढ़ाने जाते हो तो वहाँ पर इसका विद्यालय का नाम। यहाँ पर एक कॉलम छूट गया है जिसमें छात्र अध्यापक का नाम, यानी अपना नाम लिख सकते हो। ठीक है, दूसरा है कालखंड, यानी उस पीरियड का टाइम क्या है, जैसे द्वितीय यानी सेकंड पीरियड चल रहा था, यहाँ पर दिनांक, जिस दिनांक में आप पढ़ाने जा रहे हो तो उस दिनांक का दिनांक भी अंकित कर दीजिए, डेट। फिर सब्जेक्ट, सब्जेक्ट इस गणित का है, छात्र अध्यापक का नाम यहाँ पर लिखा गया है नवनीत वाजपेयी, जो भी आपका हो लिख सकते हो। इकाई जो यूनिट है प्रथम है और किस के में प्रकरण है, यहाँ पर हम चर्चा कर रहे हैं आयत वर्ग क्षेत्रफल का अध्ययन। ठीक है, तो सामान्य उद्देश्य, सबसे पहले इसका जनरल जो हमारा टारगेट होगा वो क्या होगा। ठीक है, तो छात्रों में तर्क शक्ति का बोध करना, छात्रों को गणित की उपयोगिता का ज्ञान कराना, छात्रों को बौद्धिक विकास कराना, छात्रों को अनुशासन उत्पन्न करने की क्षमता पैदा करना, छात्रों में गणित के प्रति रुचि प्रदान करना। फिर विशिष्ट उद्देश्य छात्रों में आयत का क्षेत्रफल निकालने के संबंधी ज्ञान देना, हैं। और इसके बाद शिक्षण बिंदु, इसमें आप पद प्रत्यय सूत्र जिसमें लंबाई चौड़ाई क्षेत्रफल आदि निकालना है, प्रक्रिया, फिर सहायक सामग्री क्या क्या लगेगी। फिर प्रस्तावना में क्या रहता है कि सबसे पहले टीचर विद्यार्थी से क्वेश्चन करेगा, छोटे छोटे क्वेश्चन जिसमें वो जानता हो। चतुर्भुज किसे कहते हैं, चार भुजाओं से घिरी आकृति को चतुर्भुज कहते हैं। चतुर्भुज कितने प्रकार के होते हैं जिसमें विद्यार्थी उत्तर देते हैं, आयत वर्ग समांतर चतुर्भुज समलंब चक्रीय चतुर्भुज वर्ग की परिभाषा। जैसे इसमें एक ऐसा कोई क्वेश्चन भी पूछेगा जिसमें उसमें विद्यार्थी को नहीं आते हो तो वो क्या है आंशिक उत्तर, यानी इसमें विद्यार्थी मौन रह जाते हैं, तो फिर भी शिक्षक उसके बारे में उत्तर देता है। पूर्व ज्ञान बच्चों से ले लेते हैं। फिर उद्देश्य कथन, यानी इसमें हमें क्या करना है, आज हम आयत के आयत वर्ग आदि के क्षेत्रफल के बारे में अध्ययन करेंगे। तो वो स्वयंपट पर इसमें समझाएगा कि आयत की यदि लंबाई इतनी दी जाएगी, चौड़ाई इतनी दी जाएगी तो क्षेत्रफल कैसे ज्ञात करेंगे। फिर उसमें निरीक्षण करेंगे कि मतलब बच्चों से कहेंगे स्वयं पटकार से एक क्वेश्चन उतार लीजिए और अपनी कॉपी पर नोट कर लीजिए, जिसमें छा क्या है छात्राध्यापक घूमकर उसका निरीक्षण करेगा, ठीक है ना। फिर कमजोर विद्यार्थी के व्यक्तिगत सहायता करेंगे अभ्यासकार और यहाँ पर और गृहकार भी, जिसको गृहकार बोलते हैं। यदि आयत की लंबाई इतनी है, चौड़ाई दी है, क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो ये पाठ्य योजना एक ये हो गया। अगला पाठ्य योजना इसमें हमने बताया साधारण ब्याज का, ठीक है ना, जिसमें सेम वही रहेगा। अनुदे अनुदेशनात्मक प्रश्न जिसको सामान्य उद्देश्य बोलते हैं, फिर विशिष्ट उद्देश्य, अनु फिर सहायक सामग्री जो भी लगती हो, पूर्व ज्ञान प्रस्तावना प्रश्न, फिर उसके बाद विषय वस्तु की घोषणा या मतलब या उद्देश्य कथन जिसको बोलते हैं। फिर प्रस्तुतिकरण होता है जिसमें शिक्षण बिंदु, छात्र क्रिया, छात्र क्रिया, श्याम पटकार, हाँ, ठीक है ना, जो भी होता हो उस शिक्षण बिंदु, पुनरावृत्ति प्रश्न। फिर है पुनरावृत्ति जिसमें मूलधन किसे कहते हैं और इस तरीके से गृह कार्य। फिर अगला पाठ योजना है जो कि संख्या पद्धति के बारे में, ठीक है ना। तो आप इनको क्या कर सकते हो, समझ सकते हो बिल्कुल अच्छे तरीके, इस तरीके से आपको लिखना है। और क्या है कि टीचिंग रहती है तो कई कई लिखना पड़ता है और फिर इसको आप जमा कर सकते हो। इस तरीके से आपको क्रिएट करना होता है, ठीक है। तो परिमेय अपरिमेय संख्याएं हैं। अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगला लेसन प्लान है वर्गमूल घनमूल यानी स्क्वायर एंड क्यूब के ऊपर, तो सेम वही रहता है, बस केवल इसमें प्रतिक्रियाएं को लिखना पड़ता है, जिसमें आपको दिख रहा है आसानी से, ठीक है ना। वीडियो को पॉज करके आप इन्हें लिख भी सकते हो अगर आपको लिखना हो। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, अगर लाइक करते हो तो और भी अच्छे मज़ेदार वीडियो आपके लिए हम लाएंगे, ठीक है। कमेंट बॉक्स में शेयर कर दीजिएगा कि हमको ये वीडियो चाहिए है, तो हम उसी वीडियो पर आपको टॉपिक पर वीडियो लाएंगे। जैसे एमएससी Mathematics हुआ, किसी भी B.Ed के बारे में, किसी भी तरह की ट्वेल्थ बीएससी, तो उसी तरीके हम टाइम निकाल कर आपको वीडियो ज़रूर क्रिएट करेंगे। बस आप हमें सपोर्ट करते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी और नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। इजाज़त दीजिए और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिएगा। आपका सपोर्ट ही हमें वीडियो बनाने को मोटिवेट करता है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।